नमस्कार, स्वागत है आपका NEWSONE11 में। मैं हूं आपके साथ कृतिका। वर्तमान समय में देश कोरोना वायरस से जूझ रहा है। इस बीच भारत के लिए एक बुरी खबर है। दरअसल देश के ऊपर एक और संकट मंडरा रहा है और उस संकट का नाम है चक्रवाती तूफान अम्फान। दरअसल चक्रवाती तूफान उड़ीसा और पश्चिम बंगाल की मुश्किलें बढ़ाने आ रहा है। भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक अम्फान 3 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उत्तर पश्चिमी दिशा की तरफ बढ़ रहा है, जिसके बाद यह उम्मीद जताया जा रहा है कि 12 घंटे में अम्फान चक्रवात तेज तूफान में तब्दील हो जाएगा, जो जल्द ही अपना कहर बरपा सकता है। बताया जा रहा है कि तूफान 20 मई को दोपहर से शाम के बीच बंगाल के सागर द्वीप से बंगा-, बांग्लादेश के हटिया द्वीप को पार कर सकता है। चक्रवात के असर से उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के तटीय क्षेत्र में तेज हवा और भारी बारिश की संभावना है। वहीं चक्रवाती तूफान का केंद्र उड़ीसा के पारादीप से 980 किलोमीटर दूर दक्षिण पश्चिम बंगाल के दीघा से 130 किमी दूर तब दक्षिणी पश्चिमी और बांग्लादेश के खेपुपारा से 1250 किमी दूर दक्षिण पश्चिम में है। इसके असर से बंगाल की खाड़ी के दक्षिण हिस्से में सोमवार सुबह 150 किमी प्रति घंटा, मध्य हिस्से में 190 किमी प्रति घंटा के रफ्तार से हवाएं चल सकती हैं। अब सवाल उठता है कि चक्रवाती तूफान अम्फान का कहां-कहां असर होगा। तूफान से पश्चिम बंगाल का 24 उत्तर और दक्षिण प्रांगण, कोलकाता पूर्वी और पश्चिम मिदनापुर और हावड़ा और हुगली में तेज बारिश हो सकती है। उड़ीसा के कई जिलों में कम तीव्रता की बारिश हो सकती है। इसके साथ ही राज्य के तटीय क्षेत्रों में मंगलवार और बुधवार को भारी बारिश हो सकती है। हालांकि इस चक्रवात का असर बाकी भारत पर नहीं होगा, यानी अम्फान का असर बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ सहित भारत के अन्य इलाकों में असर नहीं होगा। वहीं अम्फान की स्थिति को देखते हुए संबंधित इलाकों में एनडीआरएफ के पश्चिम बंगाल के 10 और उड़ीसा में 7 टीमें तैनात की गई है। एनडीआरएफ के डायरेक्टर जनरल एस एन प्रधान ने बताया कि उड़ीसा में 10 टीमों को 7 जिलों में भेजा गया है। 7 टीमों को बंगाल के 6 जिलों में भेजा गया है। 10 टीमों को स्टैंड बॉय पर रखा गया है, जो कभी भी स्थिति को देखते हुए कुछ कर सकते हैं। इसके साथ ही एनडीआरएफ के निर्देशक ने कहा कि टीम स्थिति की निगरानी कर रही है। 21 सदस्यों वाली एक टीम को पारादीप में तैनात किया गया है। इन सभी टीमों के पास राहत और बचाव कार्य के लिए जरूरी सभी सामान उपलब्ध है। इसके साथ ही पूर्वी नौसेना कमांड भी अलर्ट पर है। विशाखापट्टनम में भारतीय नौसेना के जहाज अलर्ट मोड पर है। इसके साथ ही जहाजों में डॉक्टर, स्पेशल गोताखोर और राहत सामग्रियों के लिए सारी सामग्रियां उपलब्ध रखी गई हैं।
वहीं इन स्थितियों के मद्देनजर रखते हुए उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने जिला अधिकारियों को सतर्क रहने का निर्देश दिया है। इधर तमिलनाडु में भी अम्फान का खतरा बढ़ गया है। बताया जा रहा है कि तेजी से आगे बढ़ रहे अम्फान का असर भी तमिलनाडु के कोयम्बटूर समेत कई जिलों में रविवार को चली तेज हवाओं के कारण सैकड़ों पेड़ गिर गए हैं और काफी नुकसान भी हुआ है। वहीं अम्फान के आगे की स्थिति को देखते हुए उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु के समुद्री तट के करीब रहने वाले लगभग 11 लाख लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा चुका है। इधर मौसम विभाग ने अलर्ट के बाद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शाम चार बजे हाई लेवल मीटिंग बुलाई है, जिसमें वह मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के लोगों के साथ बैठक करेंगे। यह बैठक देश के कई हिस्सों में चक्रवाती तूफान अम्फान के बढ़ते खतरे को लेकर के की जाएगी, जिसमें अम्फान से बचाव को लेकर रणनीतियां तय की जाएंगी। अब देखने वाली बात यह होगी कि कोरोना की इस विपदा के बीच में अम्फान एक संकट के रूप में आ रहा है, जिसे देश कैसे निपटता है। बिहार झारखंड की तमाम खबरों के लिए बने रहें NewsOne11 के साथ। नमस्कार।
बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।